दोस्तों जॉन डियर लेकर आया है 2024 में अब तक का सबसे ज़्यादा एडवांस फीचर्स के साथ नया Tractor, जिसमें कंपनी ने यहाँ पर दिया है डिफरेंशियल लॉक और डिफरेंशियल लॉक का लीवर भी आप देख सकते हैं। कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी बना दिया है, जिससे कि टूटने वगैरह या फिर डिफरेंशियल लॉक को आप बड़ी आसानी से दबाकर डिफरेंशियल लॉक को लगा पाएँ। इसमें आपको अब हैवी ड्यूटी वाला देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, ये तो होगा जॉन डियर का पहला बदलाव। अगर बात करें इसके दूसरे बदलाव की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीट पर अब आपको ये हाथ रखने के लिए इसमें आपको ये दोनों तरफ देखने को मिलने वाले हैं, जो कि जॉन डियर 2024 में इस नए सीरीज़ के नए Tractor, वो भी सस्ती कीमत के साथ ऐसे फीचर्स ऐड कर दिए हैं, जो कि ये Tractor सबसे ज़्यादा एडवांस होने वाला है। दोस्तों, अगर बात करें इसकी और भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इसमें आपको जो स्टीयरिंग मिलने वाली है, एडजस्टेबल टाइप की स्टीयरिंग देखने को मिल जाती है। ये देख सकते हैं, ये लीवर प्रेस करने पर स्टीयरिंग को आप अपने हिसाब से खड़ा या फिर बेड़ा कुछ भी कर सकते हैं। इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। अब स्टीयरिंग को आप अपने हिसाब से यूज़ कर पाएंगे और इसमें आपको जो सीट मिलने वाली है, डिलक्स टाइप की एडजस्टेबल सीट का यूज़ किया गया है। दोस्तों, ये Tractor आपको पावर ट्रैक और गियर प्रो सीरीज पर देखने को मिलने वाला है, जिसमें कंपनी ने एक से बढ़कर एक फीचर्स के साथ इस Tractor पर जो टायर यूज़ किया है, इसमें अगर बात की जाए टायर की, एमआरएफ के साथ सोलह नौ तीस का सबसे बड़ा टायर देखने को मिल जाता है, जिससे कि ये जॉन डियर का नया Tractor बेहतर परफॉर्मेंस के साथ में अच्छा माइलेज भी दे पाए। और अगर बात की जाए इसके पीछे की प्रोफाइल की, तो पीछे का लुक भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी के साथ में लॉन्च किया गया है। दोस्तों, इसमें आपको जो लोअर लिंक क्वालिटी मिलने वाली है, कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाली दी है और इनमें आपको एक ग्रिप मिल जाती है, जो कि आप इम्प्लीमेंट पर चलाते हैं या फिर बीज बुवाई करते हैं तो ये नट आप फिर आकर इसके इम्प्लीमेंट को अपने हिसाब से यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों, इसमें आपको डबल डबल डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व मिलने वाला है। साथ में अगर बात की जाए लिफ्टिंग कैपेसिटी की, तो इसमें आपको लगभग 2500 किलोग्राम की भारी भरकम लिफ्टिंग कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। इसमें अगर बात की जाए पीटीओ की, तो 540 स्टैंडर्ड, 540 इकोनॉमी इंडिपेंडेंट पीटीओ के साथ में कंपनी इसमें दे रहा है 55 एचपी का दमदार पीटीओ पावर और ये Tractor आपको पूरा पूरा तिरसठ एचपी के अंदर मिलने वाला है। दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं फेंडर एडजस्टिंग की आपको दो पॉइंट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाते हैं, जिसमें फेंडर लगा हुआ है, बीच वाले पॉइंट पर लगा हुआ है, लेकिन आप इसे साइड पर दोनों तरफ कर सकते हैं। इसमें आपको दो फीचर्स मिल जाते हैं। दोस्तों, ये तो हो गया इसके पीछे का हिस्सा। अगर बात की जाए इस Tractor की एक्सल की, तो कंपनी इसमें दे रहा है ईपीआई टाइप का सबसे हैवी ड्यूटी वाला रियल एक्सल, जो कि Tractor इंडस्ट्रीज़ के अंदर सबसे महंगा एक्सल है, इसमें यूज़ किया गया है। दोस्तों, ये तो होगा पिछला हिस्सा जो कि जॉन डियर के इस नए Tractor पर आपको देखने को मिलने वाला है। अब मेन बात आती है इस Tractor के एडवांस फीचर्स की, जो कि इस Tractor को 2024 में और भी ज़्यादा खास बनाने वाला है। तो दोस्तों, ये Tractor लॉन्च किया गया है तीन सिलेंडर तिरसठ एच पी कैटेगरी के अंदर, जिसमें आपको जो सीसी मिलने वाले हैं नॉर्मल सीसी के साथ में Tractor को लॉन्च किया गया है, यानी कि इसमें आपको लगभग उनतीस सौ सीसी का इंजन दिया गया है और इसमें आपको इंजन के इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम मिल जाती हैं। लेकिन दोस्तों, इसमें आपको जो टॉर्क मिलने वाला है 540 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाता है, जो कि इस तिरसठ एच Tractor को और भी ज़्यादा पावरफुल और दमदार बना देता है। दोस्तों, इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर कंपनी ने दिया है ड्यूअल ड्यूअल टेंडम पंप, साथ में आपको इंजन ऑयल फ़िल्टर कुछ इस तरह का मिल जाता है। दोस्तों, कंपनी ने इस Tractor पर फ्यूल सिस्टम के लिए माइको बॉस का इनलाइन पंप को हटाकर फ्यूल इंजेक्टर लॉन्च कर दिया है और ये Tractor आपको बी एस सिक्स टेक्नोलॉजी पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, कंपनी ने दिया है काफ़ी बड़ा टायर, जो कि इसमें भी आपको एम आर एफ़ का टायर मिल जाता है। Tractor के पूरे लुक की अगर बात की जाए तो जॉन डियर का ये चौवन जीरो पाँच अब आपको तिरसठ एच पी कैटेगरी के अंदर मिलने वाला है, जिसमें कंपनी दे रहा है fully side shift gear box, बारह प्रकार की आगे वाली स्पीड के साथ में चार प्रकार की पीछे वाली स्पीड मिल जाती है A F D synchromesh gear box के साथ में। इसमें आपको जो क्लच मिलने वाला है डबल प्रेमा टाइप का क्लच देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको जो लेंथ मिलने वाली है छत्तीस सौ अठहत्तर एम एम की लेंथ के साथ में Tractor पर आपको 2050 एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। इसमें कंपनी ने जो Tractor का पूरा वजन दिया है, इसमें आपको 2600 किलोग्राम का Tractor का पूरा वजन देखने को मिलने वाला है। और जिसमें आपको हेडलाइट मिलने वाली है, कंपनी दे रहा है एलईडी वाला हेडलाइट, जो कि इसमें आपको हाई और लो बीम के साथ में एलईडी वाली हेडलाइट देखने को मिल जाती है। दोस्तों, इस Tractor पर जो कंपनी ने पिछला हिस्सा प्रोवाइड कराया है, जैसे कि मैंने आपको शॉर्ट पर ही बता दिया था, लेकिन इसमें भी आपको एक से बढ़कर एक फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि अगर Tractor से आप ट्रॉली वगैरह यूज़ करते हैं तो इसमें आपको सबसे नीचे हिच लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि Tractor बेहतर परफॉर्मेंस के साथ में टायर स्लिप ना मार पाए और आप ओवरलोड ट्रॉली भी बड़े आसानी से निकाल पाएँ। दोस्तों, इसके पीछे आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है डबल डबल डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व, जो कि आप ट्रॉली वगैरह यूज़ बड़े आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर कंपनी ने जो इंजन प्रोवाइड कराया है, इसमें आपको अलग टाइप का इंजन देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हैं कंपनी ने इस Tractor पर पूरी तरह से इंजन को अलग टाइप में बना दिया है, लेकिन इसमें आपको डबल डबल माइको वॉश के डीजल फिल्टर देखने को मिलने वाले हैं, जो कि जिससे कि इंजन और इसमें आपको जो फ्यूल इंजेक्टर है वो नुकसान ना हो और आप Tractor को अच्छे से बेहतर परफॉर्मेंस के साथ में लॉन्ग लाइफ सर्विस यूज़ कर पाएँ। कंपनी ने पूरे मेंटेनेंस का ख्याल रखा है और ये Tractor पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंजन कंपनी ने प्रोवाइड कराया है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इस Tractor की एसएफसी की। तो यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो रोक कर आप इसकी एसएफसी मात्र 255 ग्राम किलोवाट पर घंटे की एसएफसी के साथ में ये Tractor आपको मिलने वाला है, यानी कि इसकी डीजल खपत आपको मात्र 255 ग्राम किलोवाट पर घंटे की एसएफसी होने से ये Tractor स्वराज सात सौ पैंतीस एफ डबल ई मॉडल यानी कि 40 एच पी Tractor से भी कम डीजल लेने वाला है, क्योंकि उसकी एस एफ सी दो सौ अट्ठावन रहती है और इसके 255 दी गई है। Tractor पर चढ़ने के लिए सिंगल पायदान का यूज़ किया गया है।
ऊपर चढ़ने के बाद देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का मिल जाता है, जिसमें कंपनी दे रहा है फुल्ली एडजस्टेबल टाइप का डिलक्स सीट, जिसमें आप सीट को आगे पीछे या फिर ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने दिया है वन टू थ्री फोर बार लीवर, जो आपको कुछ इस तरह का मिल जाता है। दोस्तों कंपनी ने इसमें देख सकते हैं स्पेस अच्छा खासा बना कर दिया है और फ्यूल टैंक आपको पीछे ही माउंट किया गया है, जिसमें आपको कंपनी ने फ्यूल टैंक जो दिया है इकहत्तर लीटर वाला फ्यूल टैंक कंपनी प्रोवाइड करा रही है, यानी कि ट्रैक्टर बड़ी एचपी का है, जिसमें आपको टैंक भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने कुछ इस तरह के फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं, जो कि इस नए सीरीज़ के नए ट्रैक्टर पर कुछ इस तरह के फीचर्स मिल जाते हैं। अब दोस्तों मेन कहानी होती है इस नए ट्रैक्टर की स्टीयरिंग पर, जो कि आप देख सकते हैं स्टीयरिंग कंपनी ने थ्री स्पोक व्हील वाला दिया है, लेकिन इसकी स्टीयरिंग पर आपको एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने मोबाइल चार्जिंग के लिए ये लोहे टाइप को बना कर दिया है। अब दोस्तों मैं इसकी स्टीयरिंग देख सकते हैं, यहाँ पर एडजस्ट कर रहा हूँ तो ये लीवर आप देख सकते हैं, लीवर आपको खींचने पर इसकी स्टीयरिंग आप अपने हिसाब से ऑप्शनल में कर सकते हैं, जैसे कि स्टीयरिंग आपको करनी हो। इसको ऊपर करने पर ये देख सकते हैं स्टीयरिंग कुछ इस तरह का हो रहा है, यानी कि इसमें आपको फुल्ली एडजस्टेबल ऑटोमेटिक टाइप में स्टीयरिंग देखने को मिल जाती है, जो कि इसकी स्टीयरिंग को और भी ज़्यादा खास बना देती है। दोस्तों ये तो होगा ट्रैक्टर के ऊपर का फीचर्स, जो कि जॉन डियर की इस नए सीरीज़ के नए ट्रैक्टर पर आपको मिलने वाले हैं। और ये फीचर्स आपको कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताना। बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के स्टीयरिंग के बाद डैशबोर्ड की, जो कि इसमें आपको जो डैशबोर्ड मिलने वाला है, कंपनी ने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड प्रोवाइड कराया है, जो कि देख सकते हैं कुछ इस तरह का डैशबोर्ड मिल जाता है। दोस्तों कंपनी ने इसमें जो आपको इंजन के पूरे 3000 आरपीएम प्रोवाइड कराए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इको और स्टैंडर्ड मोड देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों अगर आपको डीजल की बचत करनी है, अगर आप ट्रैक्टर को कम आरपीएम यानी कि हैवी ड्यूटी काम पर नहीं ले रहे हैं, नॉर्मल काम पर ले रहे हैं तो इको मोड चुन सकते हैं। वहीं अगर आप हैवी ड्यूटी काम कर रहे हैं स्टैंडर्ड मोड चुन सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं वन टू थ्री फोर बार लीवर आपको मिल जाता है, जिसमें टोटल आपको बारह प्रकार की आगे वाली स्पीड के साथ में चार प्रकार की पीछे वाली स्पीड मिल जाती है डबल क्लच के साथ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडिपेंडेंट क्लच लीवर और पीटीओ के लीवर यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इसमें खाली आपको डबल क्लच दिया गया है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं पीटीओ का 540 स्टैंडर्ड, 540 इकोनॉमी और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शनल भी मिलने वाला है, जो कि यहाँ पर आपको मिल जाता है। दोस्तों देख सकते हैं ऊपर का व्यू कुछ इस तरह का था। अगर बात करें इसकी और भी फीचर्स की तो देख सकते हैं ट्रैक्टर का पूरा लुक कुछ इस तरह का मिल जाता है। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ।